जाति पूछ के ये हमें फ्लैट दिए गए थे। अगर ऐसा ही था जाति के बेस पे ही अगर ये सब कुछ करना था तो हम जब खरीदने आए थे तो हमें बता देना चाहिए था कि जी एस सी के लिए यहाँ अलाउ नहीं है। यहाँ पे सिर्फ़ हाई कास्ट के लिए ही अलाउ है, वही यहाँ।
कि हिंदू राष्ट्र की संकल्पना करने वाले लोग एक हिंदू कॉलोनी को नहीं बचा पा रहे हैं तो हिंदू राष्ट्र कैसे बना बचा पाएँगे? और हिंदू राष्ट्र के अंदर हिंदू राष्ट्र के अंदर हिंदू कौन है? हिंदू है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र। अगर 300 लोग कुछ अमाउंट इकट्ठा करके भारत के सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एस सी की पिटीशन फ़ाइल करें ना तो वो लोग चौदह अप्रैल की जयंती आपके साथ खड़े होकर मनाएँगे।
नमस्कार, The Janta Live देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ पूजा। अक्सर लोगों को आपने ये कहते हुए सुना होगा कि जाति व्यवस्था और जिस तरीके से लोगों के मन में जातिवाद को लेकर नफरत है, वो अक्सर शिक्षा और आर्थिक समानता से दूर हो सकती है। लेकिन आए दिन हमें ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं जहाँ शिक्षित लोग जातिवाद को बढ़ावा देने में सबसे आगे होते हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया है अलीगढ़ की एक सोसाइटी से। सांगवान सिटी नाम की इस सोसाइटी में लगभग 300 से साढ़े तीन सौ दलित लोग रहते हैं। आर्थिक तौर पर भी मजबूत हैं। तमाम लोग जो वहाँ रहते हैं वो सभी शिक्षित भी हैं, बड़े-बड़े व्यवसायों और बड़े-बड़े पदों पर आसीन हैं। लेकिन उसके बाद भी उनकी मानसिकता इतनी छोटी है कि वहाँ जो 300 साढ़े तीन सौ दलित लोग हैं वो बाबा साहेब की जयंती अगर मनाना चाहते हैं तो इस बात की उन्हें इजाज़त नहीं मिलती। वहाँ होली, दिवाली, दशहरा जैसे सारे त्यौहार धूमधाम से मनाए जाते हैं, लेकिन दलित समुदाय के वो लोग जो कि एक बड़ी तादाद में वहाँ रह रहे हैं, वो ना बुद्ध जयंती मना पाते हैं, ना बाबा साहेब का जन्मदिवस मना पाते हैं। और इसी कारण से उन्होंने अपने घरों के बाहर पोस्टर लगाने शुरू कर दिए हैं कि मकान बिकाऊ हैं। लगभग 300 लोगों ने अपने अपने फ्लैट्स के बाहर, अपने अपने घरों के बाहर ये पोस्टर्स लगाए और उसके बाद ये मामला जो है वो सुर्खियों में आया। इस मामले की जानकारी तमाम लोगों तक पहुंची, हम तक पहुंची। और ऐसे में इस वक्त मेरे साथ इस पूरे मसले को डिस्कस करने के लिए एडवोकेट सत्यप्रकाश गौतम जी हैं, जो कि लगातार इस तरीके के मसलों पर, इस तरीके की जो सामाजिक व्यवस्था है और जो सामाजिक संरचना लोगों की बन चुकी है, जो सोच बन चुकी है, उस पर अपनी राय रखते रहते हैं और उस पर विश्लेषण भी करते रहते हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका The Janta Live में।
Thank you ma'am thank you जय भीम।
और पहला सवाल इसी से रिलेटेड है कि जैसा कि मैंने कहा कि जब हम बात करते हैं कि शिक्षित होंगे लोग तो शायद उनकी ये मानसिकता जो है वो पीछे रह जाए, ये जो ब्राह्मणवादी सोच है वो लोग पीछे छोड़ दे, ऊंच नीच की जो ये परत है ये हट जाए। लेकिन यहाँ जहाँ की हम बात कर रहे हैं, एक बड़ी सोसाइटी है, पॉश सोसाइटी है, जितने भी लोग वहाँ रहते हैं सभी पढ़े लिखे हैं, सेल्फ इंडिपेंडेंट है और उसके बाद भी इस तरीके का जातिवाद उनके जहन में इस हद तक बैठा हुआ है कि वो उन लोगों को रोकना चाहते हैं जो अपने दम पर अपने परिवार को उस लेवल तक लेकर आए हैं कि आज वो उनके बराबर रह सकते हैं, उनके बराबर उनके आ, मकाम तक पहुँच सकते हैं। ये जो लोगों में जातिवाद इस लेवल तक भरा हुआ है, शिक्षा भी यहाँ कुछ नहीं कर पाई, आर्थिक समानता भी यहाँ कुछ नहीं कर पाई, इसका कारण क्या है?
देखिए जो शिक्षित होने का जातिवाद खत्म होने से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
अब शिक्षित होना मैं दो एंगल में समझ सकता हूँ। पहली पहला एंगल ये कि बहुजन समाज शिक्षित हो जाए।
हम्म।
दूसरा एंगल ये है कि जिसमें जो जो लोग हैं जो अत्याचार करते हैं वो शिक्षित हो जाएँ।
हम्म।
अब जब बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब कहते हैं कि शिक्षित बनो तो उनका जो शिक्षित बनो कहने का मतलब था वो ये नहीं था कि आप पीएचडी करके अपने घर बैठ जाओ और अपने अधिकारों के लिए ना लड़ पाओ।
हम्म।
Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkar once defined the what is the difference between educated and a learned person.
Hmm.
Learned person who can fight for their right irrespective of their literacy. I मैं जो है मैं पीएचडी होल्डर होकर भी अगर समाज की आवाज़ उठा रहा हूँ नहीं उठा पा रहा तो ये शिक्षित होना सही मायनों में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की जो जो शिक्षित बनो का जो जो थ्योरी है उसके अंदर फिट नहीं बैठता।
हम्म।
शिक्षित बनो का मतलब है जागरूक बनो। जागरूक बनो का मतलब है कि आप अपने अधिकारों के प्रति लड़ो। अगर एक व्यक्ति पीएचडी होल्डर होकर भी खुद भी अत्याचार सह रहा है और अपने परिवार को या अपने समाज को अत्याचार सहने दे दे रहा है तो क्या उसको आप रियल सेंस में शिक्षित बनो का आप थ्योरी के अंदर फिट बैठा पाएँगे? नहीं बैठा पाएँगे।
हम्म।
देखिए, पढ़ाई लिखाई करना, शिक्षित होना और जागरूक होना तीनों अलग चीज़ें हैं। अब जब बात होती है कि वहाँ पर इतने सारे लोग पलायन कर रहे हैं और हमें उस, उनका समर्थन करना चाहिए, मैं इसका विरोधी हूँ।
हम्म।
क्यों पलायन कर रहे हैं? आप अगर करोड़ रुपए के मकान में ले रह रहे हैं और आपका जो जो पूरी दो पीढ़ियाँ हमारे जो जो बहुजन समाज की दो पीढ़ियाँ बीत जाती हैं एक अच्छा मकान बनाने में, आप उस मकान को सिर्फ़ इसलिए छोड़ के जा रहे हैं कि आपको बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की जयंती नहीं मनाने दी।
हम्म। हम्म।
अच्छा तो यानी आपका जो सारा का सारा जो स्ट्रगल है, जो सारा का सारा संघर्ष है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की जयंती मनाने के तक और बुद्ध पूर्णिमा बनाते, बनाने तक सीमित है।
हम्म।
हाँ परंतु अगर किसी शेड्यूल कास्ट लड़की का रेप होगा तो आप सड़कों पर नहीं आएँगे, बलात्कार होंगे तो सड़कों पर नहीं आएँगे, मौत होंगी तो सड़कों पर नहीं आएँगे, हमारे गरीबों को मार दिया जाएगा तो आप सड़कों पर नहीं आएँगे। परंतु हाँ आप जो है प्रतिक्रिया के नाम पर ये बात बोल देंगे कि भाई हम पलायन कर रहे हैं क्योंकि हमें बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती और बुद्ध पूर्णिमा नहीं बनाने दी, क्या यही संघर्ष है हमारा?
हम्म। हम्म।
शिक्षित बनो, संघर्ष करो। ये संघर्ष निरंतर वो संघर्ष है कि जब हमारे समाज के किसी भी व्यक्ति पर कोई भी अत्याचार हो तो आप हमें खड़ा होना पड़ेगा। जिन चार दीवारों को आप कोठी या महल कहते हैं, उनके पास ऐसी हजारों करोड़ों कोठियाँ और बंगले हैं, परंतु उससे ज़्यादा मजबूत जो उनका समाज है। अब समाज में आपने सवाल किया कि क्या शिक्षा, शिक्षित होने से अत्याचार का रूप बदल जाता है?
हम्म।
ना, भारत के अंदर ऐसा नहीं है। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर दुनिया के सबसे शिक्षित व्यक्ति होने के बावजूद भी उन्होंने अत्याचार किया।
हम्म।
उसके अलावा मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि भारत की प्रधानमंत्री को साउथ के मंदिरों में नहीं घुसने दिया था।
हम्म।
जब वो इंदिरा गांधी हुई थी, सेना बुलानी पड़ी थी बाबू जगजीवन राम जी को। और उसके बाद जो हमारे वर्तमान के महामहिम राष्ट्रपति भारत के प्रथम नागरिक हैं, उन्हें भी जो है मंदिरों में नहीं घुसने दिया।
हम्म।
जब आप ये मानिए कि भारत के महामहिम के साथ में अत्याचार हो सकता है तो ये तो फिर भी करोड़ डेढ़ करोड़ रुपए वाले सरकारी वो कर्मचारी है जिनके लिए सबसे बड़ी बात जो है अपनी नौकरी बचाना है, उसके अलावा कुछ नहीं।
हम्म। हम्म।
अब दूसरा सवाल होता है कि क्या शिक्षित बनने से क्या अत्याचार खत्म हो जाएंगे? मुझे पूरे भारत का एक भी आ, पूरे भारत का एक भी राज्य ऐसा बता दीजिए जहां पर शिक्षित व्यक्ति अत्याचार ना करते हो।
हम्म।
मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के जजों तक की दूषित मानसिकता यह है कि भारत को रिजर्वेशन के कारण नुकसान झेलना पड़ा है।
हम्म।
तो क्या शिक्षा आने से, पढ़ने लिखने से क्या उनका जातिवादी जो चेहरा है वो बदल गया है? आप ये जब भारत में बैठे हुए जजिस बात को करते हैं कि भंवरी देवी का बलात्कार जो है फलाना व्यक्ति नहीं कर सकता क्योंकि वो उस वर्ण से संबंधित रखते हैं, तो क्या आपको लगा कि उस शिक्षित होने से उसकी मानसिकता बदल गई है? क्या आपको लगता है कि हमारे लोगों के साथ जब जो I S I P S officers की जो A C R A P R promotion खराब की जाती है वो किसी गैर शिक्षित व्यक्ति के द्वारा की जाती है? तो शिक्षा का जातिवाद और अत्याचार से अगर आप सोच रहे हो कि बिल्कुल खत्म हो जाएगा तो ऐसा भारत में तो पॉसिबल नहीं है। जब तक कि आप सामाजिक और राजनीतिक राजनीतिक रूप से आप मजबूत ना हो, पॉसिबल नहीं है कि जो इनकी जातिवादी जो मानसिकता वो बदलेगी। अब सवाल आता है कि सागवान सिटी के अंदर इतने पढ़े लिखे लोग, इतने मजबूत लोग, देखिए पोस्टर लगाना आपकी लड़ाई नहीं है, हम आपकी रहनुमाई नहीं कर सकते। रहनुमाई हम उनकी करेंगे जो संघर्षों से लड़ना जानते हैं, हम उनकी करेंगे। आप अगर कोठियों में रह के बाबा साहब की बात नहीं कर सकते और एक व्यक्ति झोपड़ियों में रह के बाबा साहब की बात कर रहा है, तो मैं मैं मेरा पक्ष ये होगा कि उस झोपड़ी वाले व्यक्ति के साथ मैं खड़ा हूं जो बाबा साहब और भगवान बुद्ध की बात कर रहा है। आपका मिशन बस इतना नहीं होना चाहिए कि चौदह अप्रैल नहीं मनाने दिया तो हम घर छोड़ के जा रहे हैं। यहाँ तो बलात्कार होने के बाद भी हमारे लोग लड़े हैं। आप ये देखिए, फूलपुर बाथे में हमारे लोग लड़े हैं, बतानी टोला में लड़े हैं, खेलनाजी में लड़े हैं, दुलीमना में लड़े हैं, हाथरस में लड़े हैं। तो क्या पलायन एकमात्र जरिया है? क्या आपके लिए कोई दुनिया में ऐसी जगह है जहां पर आपके जाति के कारण आप पे अत्याचार नहीं होगा? अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं हम तो अत्याचार अब नहीं होगा क्योंकि हम यहाँ से बेच के जा रहे हैं, आपको लड़ाई लड़नी पड़ेगी, संघर्ष करना पड़ेगा। कानूनी रूप से आपके पास बहुत सारे इलाज अवेलेबल हैं, कानूनी रूप से आप एफआईआर दर्ज करा सकते हैं एससी एसटी एक्ट में। तो मुझे ये बताइए कि अगर 300 लोग अगर 300 लोग कुछ अमाउंट इकट्ठा करके भारत के सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एससी एसटी की पिटीशन फाइल करें ना, तो वो लोग 14 अप्रैल की जयंती आपके साथ खड़े होकर मनाएंगे, वो बुद्ध पूर्णिमा आपके साथ होकर मनाएंगे। परंतु आपको लड़ाई का, देखिए मैं व्यक्तिगत तौर पे ये मानता हूं कि जरूरी नहीं है। देखिए अगर ये खबर होती कि उस फलाना गांव में गरीब लोग हैं जो झोपड़ियों में रहते हैं, उन्हें नहीं मनाने दिया गया क्योंकि वहां दबंग लोग हैं, फलाने लोग हैं, उन पे हथियार है, उन पे पैसा है, तो हमें बड़ा, मुझे बड़ा दर्द होता।
परंतु
इसका इसका उदाहरण है राजस्थान में हमने देखा था कि लोगों ने किस तरीके से कलेक्टरेट ऑफिस का घेराव किया, वो लड़े।
नहीं, देखिए, मैं वही बता रहा हूँ कि अगर गाँव में नहीं बनाने दिया जाएगा तो वो सारे थाने भी जाएँगे, वो कोर्ट भी जाएँगे, वो घेराव भी करेंगे, वो धरना भी करेंगे और अपनी सौ रुपए की मजदूरी भी छोड़ेंगे, क्योंकि उन्हें समाज की लड़ाई लड़नी है। परंतु हम लोग क्या है कि हम अपनी मजदूरी और नौकरी नहीं छोड़ेंगे। नौकरी अपनी जगह है, समाज की लड़ाई अपनी जगह है। अब एक बात बताइए 300 परिवार अगर इज़्ज़त के कारण कुछ पैसा जो है वहाँ के किसी भी अच्छे एडवोकेट को दें या एक धरना प्रदर्शन करें तो ये जो, ये बहुत छोटी लड़ाई है।
हम्म।
आप इस लड़ाई को ये देखिए, हमें लड़ाई कहाँ लड़नी है। आंध्र प्रदेश में एक ज़िले का नाम बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिला रख दिया तो वहाँ कत्लेआम हो गए हैं, पथराव हो रहे हैं।
पथराव हो रहा है।
परंतु ये लड़ाई नहीं है। हमारी बहन बेटियों का रेप होता है, एक लड़की को ले जाके दफना कर मार दिया गया, वो मीडिया के मेन न्यूज़ से खबरें गायब हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि ये लड़ाई इनकी नहीं है। लड़ाई क्या है, हम लड़ाई अपनी, हमें लड़ाई के लिए भी सोचना पड़ेगा क्या है। अब देखिए, अब जब सवाल ये होता है कि शिक्षित लोगों के साथ अत्याचार हो गया, नहीं हो, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। सिटिंग हाईकोर्ट जज को सुप्रीम कोर्ट ने जेल भेज दिया था, जस्टिस कर्णन को। तो अगर आप ये मानते हैं कि जस्टिस कर्णन, जस्टिस दिनाकरन जैसे लोग जो कि जुडिशरी में बहुत बड़ी तोप रखते थे, उनको अत्याचार नहीं होगा, तो ये बेमानी होगी, हमें आँख खोल के रखनी होगी। परंतु लड़ाई का प्रारूप क्या है कि लड़ाई की एक रणनीति होती है, लड़ाई आपको लड़नी पड़ेगी। अरे लड़ो ना, आप अच्छे वकील वहाँ करो, आप घेराव करो, आप प्रदर्शन करो, आप कोर्ट जाओ, आप हाई कोर्ट जाओ, सुप्रीम कोर्ट जाओ, आपके पास अच्छे अच्छे वकील हैं, बहुत अच्छे अच्छे आपके पास लिंक्स हैं। परंतु अब जब आप सारा मुद्दा ये सोचते हो कि नहीं नहीं नहीं, मुद्दे मुद्दा नहीं, हम हमारे ऊपर अत्याचार हो रहा है, ये अत्याचार मैं देखिए इससे बड़े बड़े अत्याचार में हमारे ऊपर हो रहे हैं। रिजर्वेशन की हमारी लड़ाई होती है, आप घर से नहीं निकलते। हम जब जातिवाद की हम बात करते हैं, आप घर से नहीं निकलते। सैकड़ों खबरें रोज आती हैं, हमारे लोगों को मार दिया जाता है मूछों के कारण, आप घर से नहीं निकलते। और आप सिर्फ इस बात का विरोध करते हैं कि नहीं नहीं कि क्योंकि हम अच्छे पोस्ट कॉलोनी में रह रहे हैं, हम पे अत्याचार हो रहे हैं। अत्याचार तो आप अगर डिफेंस कॉलोनी में रह लोगे या किसी बहुत बड़े और अच्छी जगह पर रह लोगे, अत्याचार तो वहाँ भी होंगे। कोई क्राइटेरिया नहीं है कि आप उस जगह पर जाओगे आपके खिलाफ अत्याचार नहीं होंगे, क्योंकि जहाँ भी आप रहने जाओगे वहाँ आपसे पहले आपकी जाति जाएगी।
लेकिन सर, इससे जुड़ा हुआ एक और सवाल, और अक्सर आप अपने बातों में इस बात का जिक्र भी करते हैं, वो मैं जानना चाहूँगी कि जिस तरीके से अभी एक हिंदू राष्ट्र की संकल्पना हो रही है, तो अक्सर आप कहते हैं कि राष्ट्र तो बाद में बनाना, पहले एक छोटा गांव बना लो जहां लोग बिना जातिवाद के और एक साथ एक समानता के साथ रहकर दिखा सके सभी हिंदू। तो ये जो मामला है पूरा, ये कहीं ना कहीं आपकी उस संकल्पना को चैलेंज करता है कि आपसे एक सोसाइटी में तो रहा नहीं जाता और आप हिंदू राष्ट्र बनाएंगे तो किस तरीके से चलेगा ये?
देखिए, ये बिल्कुल बात सही है कि जब आप हिंदू राष्ट्र की संकल्पना की बात करते हैं तो ये एक सागवान सोसाइटी एकमात्र सोसाइटी भारत में नहीं है।
हम्म।
मैं मैं दक्षिण भारत की आपको ऐसी सैकड़ों सोसाइटी बता सकता हूँ जहाँ पर यह लिखा हुआ है कि only for particular this caste और आप जो यहाँ रहने आओगे या इस वर्ण के इस वर्ग के व्यक्ति नहीं रह सकते।
हम्म। हम्म।
तो जब इस सागवान सिटी को देखिए कि हिंदू राष्ट्र की संकल्पना करने वाले लोग एक हिंदू कॉलोनी को नहीं बचा पा रहे हैं तो हिंदू राष्ट्र कैसे बना बचा पाएँगे?
हम्म।
और हिंदू राष्ट्र के अंदर हिंदू राष्ट्र के अंदर हिंदू कौन है? हिंदू है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र।
हम्म।
हिंदू कौन है? ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र। परंतु एक वर्ग और है जो अवर्ण है जो सवर्ण नहीं है। अवर्ण जो अछूत है अछूत जो शेड्यूल कास्ट है। जब शेड्यूल कास्ट पर और अवर्ण पर और शेड्यूल कास्ट और अवर्ण पर और गैर वर्णी पर जब भी अत्याचार होगा तो जो सवर्ण है तो सवर्ण के अंदर ऐसी जो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य और शूद्र भी अत्याचार करेगा।
हम्म।
समझे?
हम्म।
ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य और शूद्र भी अत्याचार करेंगे।
अपने अपने लेवल के हिसाब से।
अपने अपने लेवल के हिसाब से, क्योंकि ब्राह्मण क्षत्रिय को छोटा मानता है, वो वैश्य को छोटा मानता है, वैश्य क्षत्रिय को मानता है, क्षत्रिय शूद्र को मानता है और शूद्र अछूत को मानता है।
हम्म।
तो जो ये सागवान सिटी है, जो इसकी संकल्पना है, वो यही है कि वर्ण व्यवस्था बनाए रखनी है।
हम्म। हम्म।
निचले वर्ग का भी आपको अत्याचार करेगा।
हम्म।
उन्हें सवाल ये नहीं है कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की जयंती नहीं मनानी, सवाल ये नहीं है कि बुद्ध पूर्णिमा या बुद्ध जयंती नहीं मनानी।
हम्म।
आप मुझे बताइए कि राजनीतिक रूप से जब ये लोग ताकत में थे उत्तर प्रदेश के अंदर, आप एक भी एक भी अत्याचार बता दीजिए इस प्रकार का अगर हुआ हो कि किसी को घोड़ी पे से उतारा हो, किसी की मूछ के कारण हत्या हुई हो, किसी को हिंदू राष्ट्र के कारण मारा गया हो, किसी के कुछ किया गया हो, परंतु वो बातें अब नहीं होंगी।
हम्म। हम्म।
देखिए अब लोग कहते हैं क्योंकि हमें राजनीतिक सशक्तिकरण नहीं करनी है, शिक्षित बनना है।
हम्म।
इस शिक्षा का क्या फायदा जब आप राजनीतिक रूप से एक ना हो सके।
हम्म।
मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूं कि सामाजिक आंदोलन से बड़ा जो है हमें राजनीतिक आंदोलन करना पड़ेगा।
हम्म।
आज राजनीतिक आंदोलन की चेतना है जो उत्तर प्रदेश के हर जिले में बाबा साहब और भगवान बुद्ध मिलेंगे। ये राजनीतिक चेतना ही है जब पूरी दुनिया के अंदर पूरी दुनिया के अंदर एक डिप्राइव क्लास के इतने बड़े बड़े स्मारक बना दिए गए कि पूरी दुनिया उसे आज देख रही है, चाहे वो नोएडा हो या लखनऊ हो।
हम्म। हम्म।
परंतु आपको वो चीजें नजर नहीं आती थी।
हम्म।
आप हमारे ही लोग ये कहते थे ना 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 ये पैसे की बर्बादी है, ठीक है।
हम्म।
आज उन्हें पैसों की बर्बादी नजर नहीं आ रही, क्योंकि ये मैं इसलिए लाया गया हूं कि शिक्षित लोगों ने ही राजनीतिक चेतना का अंत किया उत्तर प्रदेश में।
हम्म। हम्म।
अब जब कि जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका है, कि जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका है, उसके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है, और तेरे कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया और मेरे कत्ल पे तू भी चुप है, अगला नंबर आपका है।
हम्म। हम्म।
तो जो शिक्षित वर्ग ये सोचता है कोट पहन के और अच्छे महलों में रह के कि हम पे अत्याचार नहीं होगा, तो अत्याचार अगर तुम्हारे समाज की सबसे कमजोर कड़ी पर हो रहा है तो सबसे मजबूत कड़ी भी टूटेगी।
हम्म। बिल्कुल, और इन सभी अ, मुद्दों पर बात करने के लिए और जिस तरीके से आपने अपनी बात को रखा है कि लोग अक्सर जब उन्हें एक पोस्ट मिल जाती है, पौश इलाके में घर मिल जाता है, तो उन्हें लगता है कि शायद अब उनके नाम के पीछे जो सरनेम है उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा और इसलिए वो अपने समाज को भी दरकिनार कर देते हैं। लेकिन जब आज उन पर भी आँच आ रही है, उनके परिवारों पर भी आँच आ रही है, तब उन्हें याद आता है कि नहीं, वो उसी समाज से हैं और उसका दंश उन्हें झेलना पड़ेगा। इसकी लड़ाई उन्हें समाज के साथ मिलकर खड़े होकर लड़नी होगी और तभी वो लोग शायद आज एक्शन ले रहे हैं। Thank you so much sir, आपने बहुत डिटेल में सारी बातें रखी।
Thank you, thank you, thank you Jain.
Thank you.